जय हिंद दोस्तों, कैसे हो आप सभी? मैं संजय आप सभी का SD Campus मतलब स्टूडेंट ड्रीम कैंपस पर आप सभी का स्वागत करता हूं। बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं दोस्तों जो रेगुलर कमेंट करके कुछ सवाल कर रहे हैं, तो उनके जवाब देने के लिए मैं आज आया हूं। कुछ स्टूडेंट ऐसे हैं जो बहुत महान हैं, वीडियो पर आकर कमेंट करते हैं, सर आपके पढ़ाने से कुछ नहीं होगा, सर आप तो ये कर रहे हैं, आप तो सर बच्चों को गुमराह कर रहे हैं। तो जहां आपको अच्छा लगे ना, जो आपको अच्छा बता रहा है आप वहां जाइए, पहली बात। दूसरी बात यह कि मैं आप सभी को बता देता हूं कि जो रेडियो ऑपरेटर की एग्जाम डेट का आप इंतजार कर रहे हैं और जैसे जैसे भर्ती बोर्ड पर कुछ ऑफिशियल नोटिस आता है या फिर कुछ न्यूज़ में कोई आ, मतलब कटिंग आती है, तो उसके ही माध्यम से हम आपको गाइड करते हैं, उसी के माध्यम से हम आपको बताते हैं। ये तो नहीं है कि बिल्कुल हम ऑफिशियल मतलब आपको बिल्कुल भर्ती बोर्ड में हम बैठे हुए हैं वहां से हमको आपको जानकारी निकाल कर बता रहे हैं, ठीक है। तो अभी खुद स्वयं भर्ती बोर्ड नहीं जानता कि आपका एग्जाम कब होगा। तो मैं कुछ पॉइंट है जो आपके दिमाग में सवाल चल रहे हैं, इन पर मैं बात करने आया हूं। अगर आप ऑलरेडी जानते हैं इन सारी चीजों को तो कृपा करके आप वीडियो छोड़कर जा सकते हैं। जैसे कि एग्जाम कब तक हो सकता है, बार बार आपकी कमेंट आने पर मुझे ये वीडियो बनानी पड़ रही है। एग्जाम कब तक हो सकता है। दूसरा सवाल जो आपका सबसे बड़ा सवाल है, क्या टैंडर कैंसिल हो गया है सर? तीसरा सवाल है सर एग्जाम क्यों नहीं हो रहा है, क्या ये भर्ती कैंसिल हो गई है क्या, क्या इसके फॉर्म दोबारा आएंगे ना? इस तरीके के आपके सवाल चल रहे हैं। सर अब हम क्या करें, हमारी हिम्मत बिल्कुल टूट चुकी है, इस पर मैं बात करने आया हूं। क्या तैयारी बंद कर दें? तो वन बाई वन सभी पर मैं बात करने वाला हूं दोस्तों, वीडियो को लास्ट तक देखना और जो भी आपकी राय है कमेंट बॉक्स ऑन है, आप कमेंट करके जरूर बताएंगे। देखिए सबसे पहले आप और हम सब मिलकर पूरा अनुमान लगा रहे थे कि दिसंबर लास्ट तक इसका एग्जाम हो जाएगा, ठीक है। चलिए, खुद स्वयं भर्ती बोर्ड, खुद माननीय योगी आदित्यनाथ जी जो हैं, उन्होंने खुद स्वयं बताया कि भाई जो भर्ती प्रक्रिया है दिसंबर तक उसको पूर्ण करेंगे। और इस बात की मैं आपको गारंटी नहीं, पूरा विश्वास दिलाता हूं, हंड्रेड परसेंट आपको बताता हूं कि उत्तर प्रदेश पुलिस में अगर हम बात करें, पुलिस भर्ती बोर्ड में जैसे बात करें कि आप सभी को पता है यूपी पुलिस की वैकेंसी आनी है, एसआई की वैकेंसी आनी है, जेल वार्डर वाली वैकेंसी आनी है, फायरमैन वाली वैकेंसी आनी है, ठीक है, और एएसआई वाली वैकेंसी आनी है, उन सबकी वैकेंसी आनी है, उनके अभी फॉर्म नहीं आए हैं और आपके फॉर्म भरे जा चुके हैं। तो सबसे पहले मैं बता देता हूं, सबसे पहले आपका एग्जाम होगा, इस बात को हंड्रेड परसेंट आप गांठ बांध लो। अभी जो न्यूज आई थी ना, उसमें भी यही बताया था कि जो भर्ती बोर्ड है ना, वो भी कहीं ना कहीं क्या कर रहा है, पूरी कोशिश कर रहा है कि दिसंबर तक इनका नोटिफिकेशन जारी करे, दिसंबर तक इनका नोटिफिकेशन जारी करे। और आप सभी इस बात को जानते हैं मेरे भाई कि 2024 में लोकसभा का चुनाव है और यूपी एक बड़ा राज्य है, तो भाई कहीं ना कहीं जो यूपी गवर्नमेंट है वो भी प्रेशर बनाएगी किसके ऊपर, जो भर्ती बोर्ड है उसके ऊपर, कि अभी तक आप टेंडर फाइनल क्यों नहीं करा पाए या नोटिफिकेशन आप क्यों नहीं निकाल पा रहे हैं। तो आ, उनका तो नोटिफिकेशन आएगा, ये बात आपको पता होनी चाहिए कि सबसे पहले आपका एग्जाम होगा। इस बात को लिख लो, जहां आपके पास कॉपी या पेन उठाकर लिख लो कि सबसे पहले होगा तो यूपी में आपका एग्जाम होगा, ठीक है। ये बात बिल्कुल सच्चाई है, अगर आपको बुरी लग रही है बात तो कोई बात नहीं है, लेकिन मैं आपको सच्चाई बता रहा हूं कि सबसे पहले आपका एग्जाम होगा। दूसरी बात यह है कि क्या टैंडर कैंसिल हो गया है, ठीक है। अब उसमें जो न्यूज़पेपर में आई थी, जो न्यूज़पेपर में आई थी कि भाई जो उत्तर प्रदेश पुलिस के लिए अलग टेंडर आया, कांस्टेबल के लिए अलग आया, एसआई के लिए अलग आया, जेल वार्डर के लिए अलग आया, रेडियो ऑपरेटर के लिए अलग टेंडर के लिए नोटिस आया। लेकिन जब टेंडर के लिए नोटिस आया और उसके बाद टेंडर फाइनल होने के बाद, मतलब टेंडर जैसे नोटिस आया उसके बाद कोई और नोटिस नहीं आया, ठीक है। तो मतलब अनुमान यही है, अभी भी हो सकता है कि भाई आपका टेंडर फाइनल हो गया हो, है ना, और आपका टेंडर मैं तो ये कह रहा हूं कि अंतरिम रूप से किसी को भी जानकारी नहीं है, फाइनल हुआ है नहीं हुआ है, तो हम ये नहीं कह सकते कि कैंसिल ही हो गया है। क्लियर है। दूसरी बात, फिजिकल को लेकर भी एक नोटिस वायरल हुआ था, तो आप इस बात पर टिके रहिए सबसे पहले तो। दूसरी बात यह है कि अगर आपको तैयारी छोड़नी है तो तैयारी छोड़ दीजिए। अगर आप सिलेक्शन नहीं लेना चाहते, अगर आप सिलेक्शन लेना चाहते हैं और आप इस बात को जानते हैं कि इसका एग्जाम होगा और एक दिन जरूर होगा, और ऐसी बहुत सारी वैकेंसी हैं जिनका एग्जाम हुआ है, तो इसका भी एग्जाम होगा और आपको सिलेक्शन लेना है तो आपको तैयारी जारी रखनी होगी। अभी केवीएस का रिजल्ट आया, बहुत सारे स्टूडेंट उसमें डिस्क्वालीफाई हो गए हैं। तो कहीं ना कहीं जैसे यूपीएसआई की भर्ती थी, उसके एग्जाम डेट का इंतजार कर रहे थे, एकदम एग्जाम डेट आ गई और क्या है भाई एग्जाम करा लिया गया, स्टूडेंट जो सेलेक्ट हुए आज ट्रेनिंग कर रहे हैं, जो एग्जाम डेट का इंतजार कर रहे थे और जो तैयारी नहीं कर रहे थे वो घर पे बैठे हैं। तो मैं तो यही कहना चाहूंगा कि जो आपका syllabus है उसको अच्छे से तैयार करके आप अपनी तैयारी में लगे रहिए। एग्जाम क्यों नहीं हो रहा, तो इसके पीछे कारण एक ही है कि अभी 2021 में यूपीएसआई की एक वैकेंसी हुई थी, ठीक है, यूपीएसआई की, तो उस वैकेंसी में जो स्कैम का स्तर है वो बहुत ज्यादा बढ़ गया था। आप सभी जानते हैं कि यूपीएसआई, तो इसी वजह से, इसी वजह से जो कंपनी एग्जाम को कराएगी तो वो कंपनी कहीं ना कहीं एग्जाम कराने से पीछे हट रही है, एग्जाम कराने से पीछे हट रही है क्योंकि यूपीएसआई में एक बहुत बड़ा स्कैम हुआ था। तो इसी वजह से अभी एक कंपनी टीसीएस थी जो सामने आई, तो भर्ती बोर्ड ने क्या किया, उसकी निविदा कैंसिल कर दी कि भाई जब कोई और भर्ती आएगी इसी तरीके से, मतलब कोई और कंपनी भी आगे आएगी तब हम क्या करेंगे, उसको अपना टेंडर देंगे। तो ये बात मतलब गुप्त सूत्रों से निकल कर आ रही है, कोई भी 100% नहीं जानता। तो एग्जाम ना होने के पीछे कारण यही है क्योंकि भर्ती बोर्ड बहुत तेजी दिखा रहा है, कहीं ना कहीं भाई जो गवर्नमेंट है उसके ऊपर भी प्रेशर है कि एग्जाम कराया जाए, वैकेंसी आउट की जाए, क्योंकि चुनाव है, चुनाव से पहले पूरा माहौल ये क्रिएट करना चाहते हैं। तो आपका सबसे पहले एग्जाम होगा, मैं आप इस बात को आप 100% मैं आपको बता रहा हूं कि आपका 100% एग्जाम होगा। एग्जाम कब होगा इस पर भी आऊंगा, टैंडर कैंसिल हो गया है तो इसकी पुष्टि नहीं कर सकते, पॉसिबिलिटी है कि हो सकता है कैंसिल है या पास है, लेकिन जो भी टेंडर आएंगे अलग, जो आपके इनके नोटिफिकेशन आएंगे, इससे पहले आपका एग्जाम हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब आप क्या करें, अब आपके पास ना दो रास्ते हैं। अब आपके पास क्या है भाई, दो रास्ते हैं। पहला रास्ता तो आपके पास यह है कि भाई आप अपनी तैयारी करना छोड़ दें और अपना दूसरा कोई काम कर लें। दूसरा काम मतलब इन द सेंस प्राइवेट नौकरी कर लें या कुछ, कुछ और अपना काम कर लें, ठीक है, पहला रास्ता तो वो है।
दूसरा रास्ता आपके पास यह है कि जब आपने इतने दिन से तैयारी कर रहे थे और इतना आपने वेट किया और आप सिलेक्शन लेना चाहते हैं और वर्दी पहनना चाहते हैं और आपने इसमें फॉर्म भरा हुआ है, तो अब आपके पास मौका है कि आप अपनी तैयारी में लगे रहिए, रेगुलर लगे रहिए आप अपनी तैयारी में। तो अब आपको क्या करना है, दो रास्ते जो आपको बेस्ट लगे वो चुन लीजिए। मैं आपको जबरदस्ती नहीं कर रहा हूं, ना आपको प्रेशर बना रहा हूं, ना अपना कोई पेड कोर्स बेच रहा हूं कि भाई जैसे मैं कह रहा हूं वैसे ही करें, जो आपको ठीक लगे वो करें। या तो भाई आप विश्वास रखिए कि एग्जाम होगा एक दिन, या फिर आप इसको छोड़कर आप अपना जो आपका मन करे उसे आप कर सकते हैं। लेकिन मैं बता रहा हूं हंड्रेड परसेंट एग्जाम होगा और एग्जाम के बाद स्टूडेंट सेलेक्ट भी होंगे, ट्रेनिंग पर भी जाएंगे और उस दिन आप, आप नहीं मतलब वो लोग पछताएंगे जो आज तैयारी नहीं करेंगे। ठीक है, चलिए तो तैयारी बंद कर दें क्या? तैयारी को मैं कहूंगा कि बिल्कुल भी आपको बंद नहीं करना है, तैयारी को और जोरों शोरों से करना है कि एग्जाम डेट नहीं आ रही है तो और ज्यादा मेहनत करो, जब एग्जाम आए और एग्जाम डेट आए तो सबसे अच्छा स्कोर करके आए और उसके बाद सीधा अपना रनिंग वगैरह फिजिकल की तैयारी में लग जाएं। ठीक है, तो मैं आपको बता देता हूं एग्जाम कब तक हो सकता है। देखिए भर्ती बोर्ड ने वो जो अभी न्यूज आई थी ना, मैंने वो मैंने पेपर की कटिंग आपको दिखा दी थी, आपने देख ली होगी, जो लखनऊ का एक न्यूज है वहां बताया गया कि अभी और देरी होगी वैकेंसी आने में। तो देखिए कहीं ना कहीं उसमें यह बात भी लिखी थी कि भर्ती बोर्ड पूरी कोशिश कर रहा है कि दिसंबर तक इनका क्या है सब कुछ ठीक रहा तो नोटिफिकेशन दिसंबर के लास्ट तक जारी हो जाएगा। तो पॉसिबिलिटी है कि दिसंबर के लास्ट तक जब नोटिफिकेशन जारी करने की बात कर रहे हैं तो नोटिफिकेशन जब जारी होगा कंपनी फाइनल हो जाएगी, तो कहीं ना कहीं आपका तो एग्जाम कराएंगे। बहुत कम बच्चे हैं, पांच लाख उनतालीस हजार कुछ बच्चे हैं, चौबीस सौ तीस वैकेंसी है, तो सबसे पहले आपका एग्जाम होगा। तो मैं बता रहा हूं कि इस दिसंबर में, इस दिसंबर में आपको कहीं ना कहीं एग्जाम डेट देखने के लिए मिल सकती है। और देखिए जब एग्जाम डेट आएगी ना, भर्ती बोर्ड वेट कर रहा है कंपनी का, लेकिन जब एग्जाम डेट आएगी या इनका नोटिफिकेशन आएगा बहुत तेजी से प्रक्रिया चलेगी, तो आप लोगों को फिर पढ़ने का या संभलने का मौका नहीं मिलेगा। तो आप अपनी तैयारी में लगे रहिए। पूरी पॉसिबिलिटी है हंड्रेड परसेंट दिसंबर में एग्जाम होने की पॉसिबिलिटी थी, लेकिन दिसंबर में आपको कुछ ना कुछ पॉजिटिव न्यूज देखने के लिए मिलेगी दिसंबर लास्ट तक। ठीक है, तो आप सभी को अपनी तैयारी में लगे रहना है। ये वीडियो मैंने उन लोगों के लिए बनाई है जो स्टूडेंट डिमोटिवेट हो रहे हैं, बार बार कमेंट कर रहे हैं कि सर हम क्या करें। ठीक है, चलिए उनके लिए वीडियो थी। आपकी क्या राय है आप भी कमेंट करके बता सकते हैं। दोस्तों अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं हमारे साथ जुड़ने के लिए। बाय बाय, टेक केयर, अपना ध्यान रखें, अच्छे से पढ़ते रहें। जय।